एक बार की बात है कि एक सियार जंगल में किसी पुराने पेड़ के नीचे खड़ा हुआ था। तभी एक टहनी तेज हवा के झोंके से उस पर गिर पड़ी और सियार उसकी चपेट में आने से बुरी तरह घायल हो गया। काफी देर तक वह ऐसे ही पड़ा रहा। अब उसे भूख लग रही थी। पूरा शरीर कमजोर हो गया था, लेकिन तभी उसे एक खरगोश नजर आया। उसे दबोचने के लिए वह झपटा, लेकिन सियार कुछ दूर भागकर ही हंफने लगा और खरगोश भाग गया। उसके शरीर में जान बिल्कुल नहीं बची थी, पर फिर से उसने एक बिल्ली का पीछा करने की कोशिश की, लेकिन यहाँ भी उसे सफलता नहीं मिली। तेज और छरहरे हिरन का पीछा करने की तो उसकी हिम्मत भी नहीं हुई। वह खड़ा खड़ा अब सोचने लगा कि शिकार तो वो कर नहीं पा रहा और अब तो भूखों मरने की नौबत आ गई समझो। तो क्या किया जाए? वह इधर उधर ढूंढने लगा, पर कहीं कोई मरा जानवर भी उसे नसीब नहीं हुआ। उसने सोचा शायद कोई मुर्गी या उसका बच्चा ही हाथ लग जाए। वह इधर उधर ढूंढने लगा। तभी कुछ कुत्ते उसके पीछे पड़ गए। अब सियार को जान बचाने के लिए भागना पड़ा। इधर उधर छिपते छिपाते उनको चकमा देने की कोशिश करने लगा, पर अब सियार के पीछे पड़े कुत्तों की टोली बढ़ती जा रही थी और सियार के कमजोर शरीर की शक्ति जवाब देने लग गई थी। सियार भागता भागता रंगरेजों की एक बस्ती में जा पहुंचा। वहां उसने एक घर के सामने एक बड़ा ड्रम देखा। वह जान बचाने के लिए उसी ड्रम में कूद गया। ड्रम में रंगरेज ने कपड़े रंगने के लिए रंग घोल के रखा हुआ था। कुत्तों का टोली वहां से भौंकते हुए चली गई। जब उसे पक्का यकीन हो गया कि अब कोई खतरा नहीं तो वह ड्रम से बाहर निकला। वह रंग में पूरा भीग चुका था। उसने देखा कि उसके सारा शरीर नीला हो चुका है, क्योंकि उस ड्रम में रंगरेज ने नीला रंग घोल के रखा था। अब उसके नीले रंग को जो कोई भी जंगली जीव देखता वह बहुत डर जाता। अब उनको खौफ से कांपते देख नीले रंगे सियार के दुष्ट दिमाग में एक योजना आई। नीले रंग से रंगे सियार ने डर कर भागते जीवों को आवाज लगाई, भाइयों डर के भागो मत, मेरी बात तो सुनो। उसकी बात सुनकर सभी जानवर रुक गए। उनके रुकने का नीले सियार ने फायदा उठाया और बोला, देखो देखो मेरा नीला रंग, ऐसा रंग किसी जानवर का धरती पर क्या तुमने देखा है? नहीं न। इसका मतलब समझो, भगवान ने मुझे खास तुम्हारे लिए ही भेजा है। तुम सब जानवरों को बुला कर आओ ताकि मैं भगवान का दिया हुआ संदेश सुना सकूं। सभी सच समझकर उसकी बातों में आ गए और जाकर जंगल के दूसरे सभी जानवरों को बुलाकर ले आए।
जब सभी आ गए तो नीला सियार एक ऊंची चट्टान पर चढ़कर बोला, ध्यान से सुनो सभी वन्य प्राणियों, स्वयं प्रजापति ब्रह्मा ने मुझे अपने हाथों से इस अलौकिक रंग का प्राणी बनाकर कहा है कि इस संसार में जानवरों का कोई राजा नहीं है। अब तुम्हें जाकर जानवरों का राजा बनना होगा और उनका कल्याण करना होगा और तीनों लोकों के सारे वन्य जीव तुम्हारी प्रजा होंगे। खुश हो जाओ, अब तुम लोग अनाथ नहीं रहे और अब से तुम सब मेरी ही छत्र छाया में निर्भय होकर रहो। सभी जानवर तो वैसे ही सियार के अजीबोगरीब नीले रंग से चकराए हुए थे, तो उसकी बातों ने उन पर जादू का काम किया और वे सभी मान गए। शेर, बाघ व चीतों की भी सांसें ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे ही रह गई। उसकी बात काटने की किसी की भी हिम्मत नहीं हुई। देखते ही देखते सारे जानवर उसके चरणों में गिर गए और एक साथ एक स्वर में बोले, हे परम ब्रह्मा के दूत, प्राणियों में श्रेष्ठ राजा, आज से हम सभी आपको अपना सम्राट स्वीकार करते हैं। परम भगवान की इच्छा का पालन करके हमें बड़ी खुशी होगी। तभी एक बूढ़े हाथी ने कहा, हे सम्राट, हमें बताइए कि हमें क्या करना होगा। नीला सियार सम्राट की तरह गर्व से पंजा उठाकर बोला, तुम्हें अपने सम्राट की खूब सेवा और सम्मान करना होगा। उसे किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। तो जाओ और अब हमारे खाने पीने का शाही प्रबंध जल्द से जल्द होना चाहिए। शेर ने सिर झुकाकर कहा, जी महाराज, आप जैसा बोले वैसा ही होगा। आपकी सेवा करके तो हमारा जीवन धन्य ही हो जाएगा। बस अब क्या था, सम्राट बने नीले सियार के तो शाही ठाठ हो गए और वह राजसी शानो शौकत से रहने लगा। दिन भर कई जानवर उसकी सेवा में लगे रहते। सियार जिस भी जीव का मांस खाने की इच्छा प्रकट करता, वह तुरंत हाजिर कर दिया जाता। जब सियार जंगल में घूमने निकलता तो हाथी और दो शेर उसकी दोनों ओर किसी कमांडो बॉडीगार्ड की तरह चलते। अब रोज राजा का दरबार भी लगता। नीले सियार ने एक चालाकी यह भी कर दी थी कि सम्राट बनते ही सारे जंगल के सियारों को शाही आदेश जारी करके जंगल से भगा दिया था ताकि कहीं वो अपनी जाति के सियारों द्वारा पहचान ना लिया जाए। एक दिन सम्राट खूब खा पीकर अपने शाही गुफा में आराम फरमा रहा था कि बाहर कुछ उजाला सा देखकर उठ बैठा। बाहर आया तो देखा चांदनी रात खिली हुई थी। पास के जंगल में से सियारों की टोलियां की हू हू की आवाज़ें आ रही थीं। उस आवाज़ को सुनते ही राजा अपना आपा खो बैठा और उसके अदन के जन्मजात स्वभाव ने जोर मारा और वह भी मुंह चांद की ओर उठाकर बाकी सियारों के स्वर में स्वर मिलाकर हू हू करने लगा। तभी शेर और बाघ ने उसे हू हू करते देख लिया और वे चौंके। बाघ बोला, अरे ये तो कोई साधारण सियार है, हमें धोखा देकर सम्राट बना बैठा है। मार डालो इस नीच बदमाश को। फौरन शेर और बाघ उसकी ओर लपके और देखते ही देखते उसको मौत के घाट उतार दिया। दोस्तों, अब्राहम लिंकन ने एक बार कहा था, आप सभी को थोड़ी देर के लिए बेवकूफ़ बना सकते हैं और कुछ लोगों को हर समय भी बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन आप हर किसी को हर समय बेवकूफ़ नहीं बना सकते। ये कहानी भी इसी बात का प्रमाण है कि किसी का भी ढोंग ज़्यादा दिन तक नहीं चल सकता, एक न एक दिन उसका भंडाफोड़ होना तय है। इसलिए बेहतर यही है कि अपने हमेशा वास्तविक स्वरूप में ही रहें और उसे और भी बेहतर करने में लगे रहे। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।